हेलो फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो के थ्रू फर्स्ट टाइम मुझसे जुड़ रहे हैं और आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like the video and subscribe the channel. आज हम आपको बताने जा रहे हैं पांच ऐसे जहरीले पौधों के बारे में जो कि हमारे आसपास मौजूद हैं और जिनसे बड़ों को और बच्चों को खतरा है। आइए दोस्तों बात करते हैं पहले पौधे के बारे में जिसका नाम है पलमेरिया चंपा। इसके फूल बहुत ही खूबसूरत होते हैं और इसे चंपा के नाम से जाना जाता है। इसके फूल बाजार में 200 से 400 रुपये किलो तक मिलते हैं, इसलिए इस पौधे को काफ़ी बड़े पैमाने पर उगाया जाता है। यह पूरा का पूरा पौधा टॉक्सिक होता है। अगर गलती से इसका सफ़ेद दूध आंख में गिर जाए तो बर्निंग सेंसेशन और किसी बॉडी पार्ट्स पे लग जाए तो रेडनेस हो जाती है। आइए दोस्तों बात करते हैं दूसरे पौधे के बारे में जिसका नाम है धतूरा। अगर गलती से धतूरे को खा लिया जाए, इसके पत्ते खा लिए जाएं या फिर इसका बीज खा लिया जाए तो यह अस्थायी तौर पर पक्षाघात यानी कि लकवे को बॉडी में उत्पन्न कर सकता है और इसको खा लेने पर मसल पेन और मति भ्रम का शिकार होना पड़ सकता है। इसका यूज पूजा में होता है और शिव पूजा करने वाले इसको जानते हैं, लेकिन इसके जहरीले होने के कारण इससे दूर ही रहिएगा। आइए दोस्तों बात करते हैं तीसरे पौधे के बारे में जिसका नाम है गाजर घास। उत्तर प्रदेश में इसको चिड़िया बाड़ी के नाम से जाना जाता है और बाकी देश में इसको कांग्रेस घास के नाम से जाना जाता है। इसके संपर्क में आने से गंभीर एक्जिमा रोग, एलर्जी, बुखार, दमा आदि बीमारियां होती हैं। यह पशुओं के लिए भी खतरनाक है। ज़्यादा मात्रा में खा लेने पर पशु की मृत्यु भी हो सकती है, इसलिए इससे दूर ही रहिएगा। आइए दोस्तों बात करते हैं चौथे पौधे के बारे में जिसका नाम है नेरियम ओलिएंडर। देसी भाषा में इसको कनेर कहा जाता है। इसके फूल सफ़ेद, लाल, गुलाबी और पीले रंग के होते हैं। इसकी जड़ों में भी जहर होता है, इसके फूलों में भी जहर होता है और इसकी पत्तियों में ख़ास तौर पर। इसकी पत्तियों और छाल से निकलने वाला सफ़ेद पदार्थ जहरीला होता है। इसके बीज अत्यंत जहरीले होते हैं, इसलिए इससे दूर ही रहिएगा और बच्चों को भी इससे दूर ही रखिएगा। आइए दोस्तों बात करते हैं पांचवें पौधे के बारे में जिसका नाम है अरंडी। इसको इंग्लिश में कैस्टर कहा जाता है और इसके तेल को कैस्टर ऑयल। यह पूरा पेड़ ही जहरीला होता है और इसके बीज सबसे ज़्यादा जहरीले होते हैं। अरंडी की फली से निकलने वाला टॉक्सिक सब्सटेंस जिसे रिसिन कहा जाता है, इसे अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को भेजा गया था। यह साइनाइड से हजारों गुना घातक है। आपको यह जानकारी कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक द वीडियो.